दोस्तों, इस समय इंडिया में हर महीने 10 स्मार्टफोन, नया स्मार्टफोन लॉन्च हो जा रहा है। तो दोस्तों, क्या ऐसे में पंद्रह हज़ार रुपये से कम की प्राइस पॉइंट पे 5G जो स्मार्टफोन लॉन्च हो रहे हैं उनको खरीदना सही है? दोस्तों, क्या यह 5G smartphone अभी हमें खरीदने में फ़ायदा रहेगा? दोस्तों, कोई बकवास नहीं, सीधे पॉइंट पे आते हैं, क्या फ़ायदा होगा इस समय 5G smartphone अगर आप खरीदते हैं, या फिर क्या नुकसान होगा अगर आप 5G smartphone खरीद ले रहे हैं अभी? तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ChandraPrakashSahagal और आप लोग देख रहे हैं Technical Sahagal. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे कोई भी बकवास नहीं किया जाएगा, सीधे पॉइंट पे आते हैं। पहले कि अगर आप जो है इस समय एक नया 5G smartphone खरीद लेते हैं जो कि पंद्रह हज़ार रुपये से कम की प्राइस पॉइंट में कई स्मार्टफोन अवेलेबल हो चुके हैं, चौदह हज़ार रुपये की प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल हैं स्मार्टफोन। तो दोस्तों, क्या इन स्मार्टफोन को खरीदने में फ़ायदा है? तो दोस्तों, पहले बता दें कि नुकसान है, फ़ायदा नहीं है। नुकसान क्या है दोस्तों, अभी इंडिया में 5G का ट्रायल हो रहा है, 5G launch नहीं हुआ है और ऐसे में 5G की एक नई टेक्नोलॉजी आ गई है जो कि मेड इन इंडिया है, 5G I, I for India, यानी कि 5G India, जो कि जो ग्लोबली 5G है, यानी कि जो भी स्मार्टफोन लॉन्च हो रहे हैं 5G वाले, वो अलग है जो 5G आई इंडिया में टेस्टिंग हुआ है और इसे रोल आउट किया जा सकता है क्योंकि ये मेड इन इंडिया है और जहां 5G technology पे मेड इन इंडिया को ज़्यादा Support किया जा रहा है तो चांसेस है कि 5G आई इंडिया में आ सकता है। दूसरा दोस्तों कि यहाँ पे हर दिन एक नया स्मार्टफोन लॉन्च हो रहा है, महीने भर में लगभग से 10 नए स्मार्टफोन मार्केट में दस्तक दे दे रहे हैं। और ऐसे में आने वाले समय में जब छः सात महीने बाद यानी कि 2022 के मिड में जब 5G network India में लॉन्च हो जाएगा, पूरी तरह से लॉन्च हो जाएगा, तब जो आप इस समय स्मार्टफोन खरीदे रहेंगे वो स्मार्टफोन आउटडेटेड हो जाएगा, यानी कि तब तक हजारों 5G smartphone same company launch कर चुकी होगी। कंपनियां तो बताएंगे ही कि ये बेटर है, ये पुराने स्मार्टफोन से बेटर है। तो ऐसे में जब आपका स्मार्टफोन आपके स्मार्टफोन के बाद वो 10-15 स्मार्टफोन और लॉन्च कर देंगे 5G, तो आपके स्मार्टफोन में जो कमी रहेगी वो आने वाले स्मार्टफोन में वो फिक्स कर देंगे। यानी कि इस समय स्मार्टफोन लेके 5G smartphone लेके आप अपना नुकसान ही करने वाले हैं। यानी आप जब 5G smartphone लेंगे पहले तो वो आउटडेटेड हो जाएगा, तो ये प्रॉब्लम है। दूसरा यहाँ के दोस्तों, अगर हम पंद्रह हज़ार रुपये से सस्ता एक 5G smartphone लेते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि हमारे कैमरे से कंप्रोमाइज़ करना पड़ जाता है। जी हाँ दोस्तों, जहाँ की 4G smartphone में सेम प्राइस पॉइंट में हमें 64 मेगापिक्सल के साथ कैमरा मिल रहा है, दोस्तों यहाँ पे मोबाइल में हम पिक्सल की बात कर रहे हैं और वैसे बता दें कि जो स्मार्टफोन आते हैं अब वो पिक्सल के नाम पे सिर्फ बेवकूफ़ बनाया जा रहा है हम लोगों को, लेकिन फिर भी हम जो है जो कैमरे में पिक्सल देते हैं 64 मेगापिक्सल, 48 मेगापिक्सल, हम उसकी बात कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे <coughs> अगर हमें <coughs> पंद्रह हज़ार रुपये से कम के स्मार्टफोन को देखें तो यहाँ पर हमें 48 मेगापिक्सल के साथ कैमरा मिलता है, लेकिन सेम प्राइस पॉइंट अगर हम लगाते हैं 4G smartphone पे तो यहाँ पे हमें 64 मेगापिक्सल के साथ कैमरा मिल जाएगा, वो भी चार कैमरा मिलेगा, जहाँ पे हमें <coughs> macro lens, telephoto lens and ultra wide angle lens पे भी फोकस किया जाता है, यानी कि हमें और भी ज़्यादा बेनिफिट मिलता है अगर हम 4G smartphone same price point पे लेते हैं। अगर 5G smartphone लेते हैं तो हमें कैमरे से कंप्रोमाइज़ करना पड़ जाता है। दोस्तों अगला हमें क्या कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है कि ये हमें स्मार्टफोन 5G तो देते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें डिस्प्ले से थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ करना पड़ जाता है, जहाँ पे हम जो है चौदह पंद्रह हज़ार रुपये में एमोलेड स्क्रीन ले सकते हैं रेडमी का स्मार्टफोन। वहीं पे दोस्तों यहाँ पे 5G smartphone में नॉर्मल डिस्प्ले मिलता है और यहाँ पे दोस्तों रिफ्रेश रेट के साथ भी कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। <coughs> ये फुल एच डी स्क्रीन तो दे देते हैं 5G में, लेकिन refresh rate, touch sampling rate, PPI, DPI से हमें कंप्रोमाइज़ करना पड़ जाता है, जो कि ये छुपा देते हैं, दिखाते नहीं हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है डिस्प्ले के लिए, पीपीआई बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका टच सैम्पलिंग रेट, इसके बाद डिस्प्ले का रेजोल्यूशन, ये मायने रखता है, ब्राइटनेस ये मायने रखता है, ताकि एक स्मार्टफोन एक बेहतर स्मार्टफोन बन सके। और साथ ही साथ दोस्तों अगला क्या हमें कंप्रोमाइज़ करना पड़ जाता है कि रैम और इंटरनल स्टोरेज के साथ हमें कंप्रोमाइज़ थोड़ा सा करना पड़ जाता है। यहाँ पे दोस्तों जहाँ की हम स्मार्टफोन को छः जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी या फिर छः जी बी के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी मिल रहा है, वहीं पे चौदह तेरह हज़ार रुपये में चार चौंसठ मिल रहा है। थोड़ा सा एक कम कमी आ जाती है, लेकिन ठीक है, चल जाता है इतना। दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसर में भी थोड़ी सी कमी आ जा रही है प्रोसेसिंग स्पीड में। दोस्तों यहाँ पे आप जान रहे हैं कि जो लोअर प्रोसेसर होगा वहाँ पे प्रोसेसिंग स्पीड काफ़ी कम मिलेगी और मीडियाटेक का सबसे lower four G five G processor है वो है मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड, यानी कि ये 5G का सबसे लोअर होगा और इसमें डुअल 5G बैंड तो मिल जाएगा, लेकिन जो इसकी प्रोसेसिंग स्पीड होगी वो बहुत ही कम होगी। आने वाले समय में जब ये 5G network लॉन्च हो जाएगा, 5G ग्लोबल, तो यहाँ पे ये 5G network को तो कैच करेगा, लेकिन यहाँ पे ये जो प्रोसेसिंग स्पीड होगी, जो मोबाइल की स्पीड होगी वो काफ़ी कम हो जाएगी। यहाँ पे कैच कैश कर लेगा लेकिन प्रोसेस करेगा, हैंग हो जाएगा, रुक रुक के चलेगा, आउटडेटेड हो जाएगा जब 5G network आएगा। तो ऐसे में अभी आप क्या काम करिए, सीधी बात कि अभी आपको 5G smartphone लेने से कोई भी फ़ायदा नहीं है। सिर्फ हाँ, हवा उड़ रहा है, 5G आ रहा है, 5G आ रहा है, और इसी हवा के साथ आप भी बह जाएंगे तो अपना ही नुकसान करेंगे, क्योंकि आने वाले समय में एक से बढ़कर और भी काफ़ी अच्छे प्रोसेसर आने वाले हैं जो कि आ, अगर मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 में कोई कमी है तो उसको दूर करके एक नया प्रोसेसर सेम प्राइस पॉइंट पे निकाला जाए और मीडियाटेक इसको फिक्स कर दे, तो हो सकता है कि जो कमी आपको फेस करनी पड़ जा रही है कि हाँ bandwidth तो कैच कर रहा है 5G network का लेकिन प्रोसेसिंग स्पीड कम है, वो आने वाले समय में फिक्स हो सकता है। तो इस वजह से अभी सीधी बात, अभी जो है 5G smartphone मत खरीदिएगा, ठीक है। अब जो है अगर आपका मन ही है नहीं हम खरीदेंगे, नई टेक्नोलॉजी है, आने वाले समय में हमें फ्री डेटा मिलेगा एयरटेल की तरफ से, जियो की तरफ से, तो बेशक फ्री डेटा मिलेगा, आप खरीद सकते हैं, आपके ऊपर है, लेकिन आपको इतनी चीज़ों के साथ कंप्रोमाइज़ करना पड़ जाएगा। तो वीडियो को शेयर करिए और आपकी क्या राय है 5G smartphone को लेके कमेंट जरूर करिएगा और शेयर करिएगा इस वीडियो को। मिलते हैं हमारे पास, दीजिए जय हिंद, वंदे मातरम।